So welcome back students to my new video. और आज के वीडियो में स्टूडेंट्स हम लोग कुछ मशीन्स के बारे में पढ़ने वाले हैं जिनका कोई कोई इम्पोर्टेंट हम लोगों का काम होता है। ये ज़्यादातर एटमॉस्फेयर में इस्तेमाल होते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। ये फिजिक्स फिजिकल हैं, ये सब फिजिक्स में ज़्यादातर आते हैं। आप लोग इनका नोट्स बना लीजिएगा। आप लोग को मैं स्क्रीनशॉट लेने का टाइम देता हूँ, आप लोग इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ले लिए? ओके गाइस, ठीक है। अगर नहीं लिए होंगे तो वीडियो स्टॉप करके ले लीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। ओके गाइस, तो हम लोगों का पहला जो मशीन है यानी यंत्र वो है ए, एरोमीटर। ये एरोमीटर आप लोगों को दिख रहा होगा। तो एरोमीटर का, का काम क्या होता है पढ़ लेते हैं। इस उपकरण का प्रयोग वायु एवं गैस का भार तथा घनत्व ज्ञात करने में होता है। एरोमीटर का जो वायु और गैस का जो डेंसिटी होती है उस और इसका वॉल्यूम एयर एंड गैसेस का, एयर और गैसेस का इसमें हम लोगों को इसमें से इसका घनत्व और डेंसिटी का हम लोगों को इससे पता लगता है एयरोमीटर से। दूसरा आता है अल्टीमीटर, यानी इसे फैदोमीटर भी कहते हैं इंग्लिश में। इसका प्रयोग उड़ते हुए विमान की ऊंचाई नापने के लिए किया जाता है, यानी कि अगर कोई एरोप्लेन कितनी ऊंचाई पे उड़ रही है इसका इस्तेमाल इसलिए किया जाता है। थर्ड है अमीटर, इसका उपयोग विद्युत धारा को मापने के लिए होता है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी को मापने के लिए होता है इसका अमीटर का यूज़। थर्ड आता है ऑडियोमीटर, इसका उपकरण, इस उपकरण का ध्वनि एवं ऋता मापने का काम में आता है। मतलब ऑडियोमीटर आप लोग जानते होंगे किसे कहते हैं। ऑडियोमीटर मतलब इसमें साउंड को मेज़र करने के लिए होता है इसका यूज़। बैरोग्राफ, इसका द्वारा, इसके द्वारा वायुमंडल के दाब में होने वाले परिवर्तन को मापा जाता है, मतलब इसके वजह से जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को नापा जाता है। ओके, नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट है बैरोमीटर। बैरोमीटर यह उपकरण वायु दाब मापने के लिए होता है। इसमें आप लोग, इसमें बैरोमीटर क्या क्या होता है, एयर प्रेशर का, एयर प्रेशर को हम लोग इससे मेज़र करते हैं। थर्ड आता है बाइनोक्यूलर, यह उपकरण दूर की वस्तुएँ देखने के लिए काम में आता है। बाइनोक्यूलर को हम लोग कहते हैं, दूरबीन भी कहते हैं, मतलब दूर की वस्तुओं को देखने के लिए पास में वो दिखता है। और कैलिपर्स, थर्ड आता है लीपर्स, इसको हिंदी में कहते हैं। इसके द्वारा बेलनाकार वस्तुओं के अंदर तथा बाहर के व्यास मापे जाते हैं तथा इसके वस्तु की मोटाई भी मापी जाती है। कैलिपर्स के इसकी वजह से जो वो कोई वस्तु है उसको कितना ज़्यादा मोटा है इस इसलिए नापा जाता है। और थर्ड आता है कार्डियोग्राफ। कार्डियोग्राफ इसके द्वारा हृदय गति की जांची जाती है। इसके इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ भी कहते हैं। कार्डियोग्राफ मतलब हृदय की स्पीड कितनी है, हृदय की गति यानी हार्ट स्पीड से, हार्ट स्पीड को इससे नापा जाता है। नेक्स्ट है सिनेमाटोग्राफ। ठीक है, सिनेमाटोग्राफ इस उपकरण को छोटी-छोटी फिल्म को बड़ा बड़ा करके पर्दे पर लगा लगातार क्रम से प्र, प्रोजेक्शन के लिए प्रयोग किया जाता है। मतलब कि सिनेटोग्राफ इस उपकरण को छोटी-छोटी जो फिल्में होती हैं उनको बड़े पर्दे पर लगा देता है सिनेटोग्राफ। ओके गाइस, वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं गाइस अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।